हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? तो उम्मीद करते हैं कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे और आपकी पढ़ाई अच्छे से चल रहे होंगे। तो आज की इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं कठिन घटाव, ठीक है। कठिन घटाव को किस प्रकार से आप बहुत ही सरल तरीके से, बहुत ही आसानी आसान तरीका से आप बना सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। बहुत ही आसान है, आप लोग ध्यान से देखिए, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, एक हज़ार में से नौ सौ निन्यानवे को घटाना है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जीरो है और यहाँ नौ है, तो क्या जीरो में से नौ घटेगा? नहीं घटेगा। तो ये बगल से पैसा लेगा, ये भी जीरो है, ये बगल से पैसा लेगा तो ये भी जीरो है, ये बगल से यहाँ एक है, तो इस एक को जीरो में शामिल कर दीजिए तो कितना हो जाएगा दस, और इस दस से ये पैंचा ले लिया तो यहाँ पर क्या बचेगा नौ, और यहाँ हो जाएगा कितना नौ, क्योंकि ये दस से जो है ये पैसा ले लिया ना, तो ये दस हो जाएगा और ये नौ, इस प्रकार से, ठीक है। यदि आप ये समझ गए तो फिर आप आसानी से घटाव बना सकते हैं, ठीक। और यहाँ पे क्या बचेगा जीरो, क्योंकि ये जो है ना इससे पैंचा ले लिया था ना। तो चलिए तो अब इसको घटा देते हैं। तो यहाँ दस है, यहाँ नौ है, दस में से नौ घट जाएगी, बिल्कुल घटेगी। अब दस लकीर खींचेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, उसमें से नौ लकीर काट दीजिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, कितना बचेगा एक, तो यहाँ पर एक लिख देंगे। फिर यहाँ नौ है और यहाँ नौ है, तो नौ में से नौ को घटाएंगे ना तो जीरो ही होगा। फिर नौ में से नौ को घटाने पर जीरो होगा, और यहाँ क्या है जीरो है, तो इस प्रकार से एक बच जाएगा, ठीक है। चलिए अब ये जो है यहाँ पर दिया हुआ एक लाख और नौ, यहाँ जो है निन्यानवे हज़ार नौ सौ निन्यानवे है, तो एक लाख में से इनको घटाना है, ठीक है। तो इसको कैसे आप बना सकते हैं, बहुत ही आसान है, आप लोग देखते रहिए। तो यहाँ जीरो है, यहाँ नौ है, यहाँ जीरो, यहाँ नौ, जीरो नौ, जीरो नौ, जीरो नौ, एक, क्या जीरो में से नौ घटेगा? नहीं घटेगा ना, तो बगल से पैसा लगेगा, ये भी जीरो है, ये बगल से पैसा लगा, ये भी जीरो, ये बगल से पैसा लगा, ये भी जीरो, ये बगल से पैसा लगा, ये भी जीरो है, ये बगल से पैसा लगा, ये एक है। तो एक जैसे ही इसको पैसा दिए तो ये कितना हो जाएगा दस, तो यहाँ क्या बचेगा जीरो, तो दस हो गया ना। अब दस इसको पैसा दे दिया तो यहाँ क्या बच जाएगा नौ, ये हो जाएगा दस, ये दस जो है ना इसको पैसा दे दिया तो यहाँ क्या बचेगा नौ, ये हो जाएगा दस, ये दस इसको पैसा दे दिया तो ये हो जाएगा नौ, ये हो जाएगा दस, और ये दस इसको पैसा दे दिया तो ये हो जाएगा नौ, और ये हो जाएगा कितना दस। क्लियर है। चलिए अब दस में से नौ को घटाएंगे तो दस में से नौ को घटाने पर एक होता है, ठीक है, तो एक लिख देंगे।
अब यहाँ 9 है, 9 में से 9 घटाएंगे कितना होगा, 0 होगा। 9 में से 9 घटाएंगे 0 होगा, 9 में से 9 घटाएंगे 0 होगा, 9 में से 9 घटाएंगे 0 होगा और यहाँ ये 0 हो गया। तो इस प्रकार से कितना भी बड़ा से बड़ा सवाल क्यों ना आ जाए, कितना भी मुश्किल सवाल क्यों ना आ जाए, कितना भी कठिन सवाल क्यों ना आ जाए, तो इसी प्रकार से आप घटाव बना सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोग अच्छे से समझ गए होंगे। तो बाकी फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।